नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं सेबी का वन ऑफ द घटिया नियम ESM framework के बारे में। दोस्तों, सेबी ने ये जो एनहांस्ड सर्विलांस मेजर का रूल लाया है, सेबी ने अभी हाल ही में ये जो ESM वाला रूल को लागू किया है, ये रूल एक्चुअली में थोड़ा सा घटिया है। देखिए, ESM के स्टेज के अंदर क्या होता है, ESM स्टेज में हम लोग शेयर्स को कैसे सेल कर सकते हैं, एक शेयर कब ESM स्टेज से बाहर जाएगा, इसके बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी पहले से ही चर्चा कर रखा है। आप लोगों को इसी वीडियो के आखिरी में what is ESM video मिल जाएगा, वहां पर आप लोगों को डिटेल में सब कुछ पता चल जाएगा कि ESM क्या होता है, ESM के अंदर एक कंपनी क्यों घुसता है, ESM के अंदर कंपनी घुसने के बाद आप लोग किस किस तरीके से ESM वाले कंपनी के शेयर्स में खरीदारी यानी बिकवाली कर सकते हो, ESM स्टेज के अंदर से कंपनी कैसे निकलेगा, उसके रिगार्डिंग मैंने पूरा पूरा ए टू जेड वीडियो बनाकर रखा है। आप लोगों को इसी वीडियो के आखिरी में ESM वाला वीडियो फ्लैश होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन दोस्तों, अभी हम लोग स्पेशली बात करने वाले हैं कि सेबी ने ये जो नियम लागू किया है ये आखिरकार कितना दूर सही है और कितना दूर गलत है। देखिए दोस्तों, पहला चीज़, सेबी ने जो सोच कर ये नियम लागू किया है वो ठीक है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे खराब कंपनी है, बहुत सारे ऐसे खराब Penny Stock है जहां पर ये रूल एक्चुअली में लोगों को मदद करेगा। लेकिन अच्छे कंपनियों का क्या? जी हाँ, मैं मानता हूँ कि कुछ खराब कंपनी है, कुछ नहीं दोस्तों, बहुत सारे खराब कंपनीज है जहां पर सेबी का ये जो ESM वाला रूल है ये काम करेगा। लेकिन कुछ अच्छे कंपनियों का क्या? मैं देख रहा हूँ इससे बहुत सारे अच्छे कंपनीज है, लिटरली दोस्तों ऐसे बहुत सारे अच्छे कंपनीज है जिनका मार्केट कैप पाँच सौ कैप, जिनका मार्केट कैप 500 करोड़ से कम है, इसी वजह से उनको डाल दिया गया है ESM स्टेज के अंदर। देखिए, अगर एक खराब कंपनी के अंदर, अगर एक बैड कंपनी के अंदर ESM वाला प्रोसेस होता है तो फिर वो सही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि 500 करोड़ से नीचे वाले जितने भी सारे अच्छे कंपनीज है उनके अंदर भी आप लोग ESM वाला प्रोसेस को लागू कर दो। क्योंकि देखिए, आज से कुछ साल पहले या फिर आज से कुछ समय पहले हम लोगों ने ऐसे बहुत सारे स्टोरियाँ सुने हैं, हम लोगों ने ऐसे बहुत सारे किस्से सुने हैं कि फलाना Penny Stock एक रुपये का था एंड आज ये Penny Stock एक हज़ार रुपये का हो गया है। हमने बहुत सारे किस्से सुने हैं ना, फलाना Penny Stock चार रुपये का था, इसने राकेश झुनझुनवाला को बना दिया। जस्ट इमेजिन, अगर उस टाइम पर ESM वाला लिस्ट लागू होता, क्या आज का राकेश झुनझुनवाला राकेश झुनझुनवाला बनकर हमारे सामने खड़ा होता? नहीं ना, क्योंकि ESM एक ऐसा प्रोसेस है जो कुछ पोटेंशियल वाले Penny Stock से होते हैं ना, उनको भी मार दे रहा है। जैसे कि दोस्तों सपोज कीजिए एक Penny Stock है एक्स वाई जेड जो कि फंडामेंटली स्ट्रांग है। क्या है दोस्तों, एक Penny Stock है एक्स वाई जेड जो फंडामेंटली स्ट्रांग है एंड इस कंपनी का मार्केट क्या 500 करोड़ से कम का है एंड किसी अच्छे रीजन के वजह से, किसी एक अच्छे रीजन के वजह से इस कंपनी के अंदर एक शानदार तेजी दिखाई देता है। एंड सेबी का नियम क्या है कि अगर एक कंपनी 500 करोड़ से नीचे का मार्केट कैप रखता है एंड अगर उसके अंदर बहुत ज़्यादा उछाल दिखाई देता है या फिर अगर उसके अंदर बहुत ज़्यादा गिरावट दिखाई देता है तो उस कंपनी को ESM के अंदर डाल दिया जाएगा। समझ पा रहे हो ना दोस्तों, एक कंपनी है एक्स वाई जेड एक अच्छे रीजन के वजह से उस कंपनी का शेयर प्राइस बहुत तेज़ी से ऊपर भाग रहा है, लेकिन ये जो कंपनी है इसका मार्केट कैप कितना है, 500 करोड़ से कम का है। एंड सेबी का नियम क्या है कि 500 करोड़ से कम के मार्केट, 500 करोड़ से कम के मार्केट कैप वाले कंपनी जो है अगर उनके अंदर ज़्यादा उछाल या फिर अगर ज़्यादा गिरावट दिखाई देगा तो उस कंपनी के ऊपर ESM वाला रूल लागू कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर ये जो कंपनी है एक्स वाई जेड, इसका मार्केट कैप 500 करोड़ से कम है, लेकिन ये जो ऊपर भाग रहा है एक अच्छे रीजन के वजह से भाग रहा है, कंपनी का फंडामेंटल्स अच्छा है इसीलिए कंपनी ऊपर भाग रहा है। लेकिन सेबी तो ये नहीं देखेगा ना कि कंपनी अच्छा है या फिर कंपनी किस वजह से भाग रहा है। सेबी क्या देखेगा कि कंपनी भाग रहा है। क्या देखेगा सेबी? कंपनी भाग रहा है एंड कंपनी को क्या कर देगा, ESM स्टेज के अंदर ले आएगा। एंड जिन जिन लोगों ने बहुत अच्छे से एनालिसिस करके एकदम फंडामेंटल टेक्निकल सब कुछ पढ़कर इस एक्स वाई जेड कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट किया होगा उनका तो घोड़े ही लग जाएगा। देखिए मैं सेबी को गलत नहीं बता सकता हूँ, इतना औकात तो मेरा भी नहीं है। और बहुत सारे लोग मुझे कमेंट सेक्शन में भी आके बोलेंगे कि तू गधा है, तू कुछ नहीं जानता, सेबी जो भी कर रहा है अच्छा कर रहा है। हाँ, सेबी जो कर रहा है अच्छा कर रहा है, सेबी बहुत अच्छा कर रहा है, लेकिन कुछ ऐसे चीज़ें हैं जहाँ पर सेबी को सोचना चाहिए। क्योंकि देखिए अभी हम लोगों ने क्या देखा कि एक एक्स वाई जेड कंपनी है जिसका मार्केट कैप 500 करोड़ से कम है एंड वो अच्छे रीजन के वजह से भाग रहा है, लेकिन वो ESM लिस्ट के अंदर चला जाएगा। लेकिन दोस्तों सपोज कीजिए एक खराब कंपनी है एबीसी, क्या है दोस्तों, एक खराब कंपनी है एबीसी जिसका मार्केट कैप है 510 करोड़ का, जिसका मार्केट कैप कितना है 510 करोड़ का, एंड ये कंपनी एक खराब रीजन के वजह से नीचे गिर रहा है या फिर एक खराब रीजन के वजह से ऊपर उठ रहा है। लेकिन इस कंपनी के साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा ना, क्योंकि इस कंपनी का मार्केट कैप 500 करोड़ से ज़्यादा है, तो इसको ESM framework के अंदर इतनी आसानी से शामिल नहीं किया जाएगा एंड ये खराब कंपनी होने के बावजूद भी बच जाएगा ESM framework से। तो एक और जहां पर आप लोग एक अच्छे कंपनी को ESM framework में डाल रहे हो, वही दूसरी ओर एक खराब कंपनी ESM framework से बच जा रहा है। क्यों? क्योंकि कंपनी के मार्केट कैप में बस 10-20 करोड़ का ही फर्क रहता है। क्योंकि देखिए अगर एक अच्छा कंपनी, देखिए दोस्तों सपोज करिए एक एक्स वाई जेड वाला जो कंपनी है ना, इसका मार्केट कैप है 490 करोड़ का एंड एक कंपनी है खराब कंपनी एबीसी जिसका मार्केट कैप है 510 करोड़ का। तो नियम क्या है कि 500 करोड़ से कम के मार्केट कैप वाले कंपनी कहाँ पर जाएंगे, ESM लिस्ट के अंदर जाएंगे। तो अभी मुझे बताइए ये जो एक्स वाई जेड कंपनी है एक अच्छा कंपनी है, लेकिन एक अच्छे रीजन के वजह से इसके अंदर ग्रोथ दिखाई देने के बावजूद भी इस कंपनी को क्या कर दिया जाएगा, ESM लिस्ट में डाल दिया जाएगा, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैप 500 करोड़ से कम का है। लेकिन दोस्तों वही दूसरी ओर सिर्फ और सिर्फ 500 करोड़ से 10 करोड़ का ज़्यादा मार्केट कैप रखने वाला ये जो कंपनी है ना, ये एक खराब कंपनी होने के बावजूद भी ये सेबी के ESM framework से बच जाएगा। क्यों बच जाएगा? क्योंकि इसका जो मार्केट कैप है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, थोड़ा मतलब बस और बस 10 करोड़ का ही है। एंड दोस्तों मार्केट के अंदर 10 करोड़ का कुछ भी वैल्यू नहीं होता है। आप और मेरे लिए 10 करोड़ बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन जो लोग बाजार से एक्चुअली में पैसा कमाते हैं ना, उनके लिए 10 करोड़ तो यूँ ही मतलब कुकुर मुत्ते जैसा उन लोगों के लिए, वो लोग मुँह देंगे 10 करोड़ भस जाएगा, मतलब बह जाएगा। आई होप यू अंडरस्टैंड दोस्तों। तो सेबी ने ये जो नियम लाया है अपना ESM framework वाला नियम। ये नियम बहुत अच्छा है, बहुत शानदार है, हम इस नियम का दिलो जान से रिस्पेक्ट करते हैं। लेकिन सेबी से ये भी गुजारिश करते हैं कि भाई जो अच्छे कंपनीज है उनको तो बख्श दो, जो अच्छे कंपनीज है उनको तो बख्श दो। क्योंकि देखिए जैसे सेबी का ESM वाला नियम है, नियम है ना, ठीक वैसे ही सेबी का A S A S M वाला भी एक नियम है। एंड ये ESM वाला नियम बड़े बड़े कंपनियों के अंदर भी लागू हो जाता है। एंड मैं आप लोगों को बताता हूँ, हाल ही में एक कंपनी जिसका नाम है जेनटेक, जिसका नाम है जेन टेक्नोलॉजी लिमिटेड। दोस्तों कंपनी के साथ हमारा जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस वो काम कर रहा है। कंपनी हमारे देश के लिए ड्रोन बना रहा है। कंपनी का बिजनेस शानदार चल रहा है। कंपनी का हाल ही का जो क्वार्टरली नतीजा आया है ना वो बहुत ही शानदार आया है। मतलब कि कंपनी ओवरऑल फैंटास्टिक है, कंपनी एकदम मस्त है कंपनी। एंड कंपनी मस्त होने के वजह से ही उसका शेयर प्राइस लगातार ऊपर भागता जा रहा था। लेकिन कंपनी का कसूर क्या था कि कंपनी का शेयर ऊपर भाग रहा था, अच्छे रीजन के वजह से भाग रहा था, उसी ने उसे किसी ने भी नहीं देखा। सेबी ने डायरेक्टली उसको ESM स्टेज फोर में स्टेज फोर में ले आया। बाद में दो दिन के लिए कंपनी के अंदर एक बहुत बड़ा क्रैश हो गया। तो अभी मुझे बताइए कि जिस किसी ने भी जेन टेक्नोलॉजी के अंदर इन्वेस्टमेंट क्या रखा होगा अच्छे से एनालिसिस करके, उसका क्या होगा? उसका तो एकदम से घोड़े लग जाएगा ना। हाँ, हालांकि अभी बाद में लोगों ने उसको समझ लिया एंड अभी शेयर के अंदर अच्छा तेजी आ रहा है। लेकिन वो जो दो दिन, वो जो दौड़ा, वो जो दो बड़ा क्रैश, वो किसके वजह से हुआ? वो किसके गलती के वजह से हुआ? ऑब्वियसली सेबी के गलती के वजह से। एंड मैं यहाँ पर सेबी को या फिर सेबी को गाली नहीं दे रहा हूँ, मुझे पता है सेबी जो कुछ भी कर रहा है वो हमारी भलाई के लिए ही कर रहा है, वो हम जैसे छोटे छोटे रिटेल इन्वेस्टर के बारे में सोच कर ही कर रहा है। लेकिन सेबी को ये भी सोचना चाहिए कि छोटा इन्वेस्टर कब बड़ा बनेगा, जब उसको छोटे कंपनियों से बड़ा पैसा मिलेगा। उसके लिए क्या करना पड़ेगा सेबी को? छोटे अच्छे कंपनियों को अच्छा फैसिलिटी देना पड़ेगा। या फिर अगर सेबी चाहता है कि जो लोग ऑलरेडी अमीर बन के बैठे हैं वही बस अमीर बन के रहे, क्योंकि अमीरों के पास बहुत ज़्यादा पैसा है, वो बड़े बड़े शख्स को खरीद लेंगे, लेकिन गरीबों के पास तो इतना पैसा नहीं है ना। एंड गरीब इंसान भी छोटे मोटे कंपनियों के भरोसे ही जीता रहता है। मुझे पता है दोस्तों कंपनी का शेयर प्राइस का कुछ भी लेना देना नहीं है कंपनी के ग्रोथ के साथ, लेकिन जो एक छोटा रिटेल इन्वेस्टर होता है उसके दिमाग में एक ही चीज़ होता है कि मुझे छोटे कंपनीज के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है। अगर आप लोग किसी छोटे रिटेल इन्वेस्टर को ये बोलोगे कि जाओ बजाज फाइनेंस का शेयर खरीदो, वो बिल्कुल भी नहीं खरीदेगा, क्योंकि उसके पास इतना नॉलेज नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो छोटे कंपनियों के अंदर पैसा लगाकर बड़ा नहीं बन सकता है। अगर वो आज के दिन पर कुछ अच्छे छोटे कंपनियों को पिक करेगा तो आने वाले दिनों में उसको बहुत बड़ा रिटर्न मिल सकता है। लेकिन अगर सेबी अभी से ही लोगों से ये वाला चॉइस छीन लेगा तो आने वाले दिनों में बाज़ार के अंदर कोई भी नया बड़ा इन्वेस्टर बन नहीं पाएगा। समझ पा रहा हूँ दोस्तों? अगर सेबी ये मौका अभी हम लोगों से छीन लेगा तो आने वाले दिनों में हम में से कोई भी बड़ा इन्वेस्टर नहीं बन पाएगा, क्योंकि हम लोग Reliance, Bajaj finance, H D F C, I C I C I में पैसा लगाकर जी तो सकते हैं, लेकिन वहाँ से हम लोग इजीली करोड़पति नहीं बन सकते। जो एक लाख रुपए लगाकर एक करोड़ कमाने का मौका है ना, वो छोटे छोटे कंपनियों के अंदर ही मिलता है। एंड सेबी अगर ये मौका हमसे छीन लेगा तो हम लोग तो वैसे ही गरीब है, आगे भी गरीब बन के जी लेंगे। देखिए दोस्तों, मैं सेबी को गलत तो नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि इतना औकात मुझ में नहीं है। अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे, अगर मेरा चैनल थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा ना, तो शायद सेबी मेरा बात सुन सकता है, लेकिन मैं तो इतना छोटा सा हूँ तो मेरा बात सेबी कैसे सुनेगा। तो फिर मैं आप लोगों के ऊपर ही छोड़ देता हूँ, आप लोग कृपया कमेंट करके बताइए कि सेबी को इसके बारे में सोचना चाहिए कि नहीं, ये जो ESM वाला चीज़ है सेबी को इसके अंदर कुछ सुधार लाना चाहिए कि नहीं। बाकी दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइफ में मजे कीजिए। जय हिंद।